Hello student, I am Ishan, welcome back to 360 Gyan. Student, आपको आज की इस वीडियो में एमपी बोर्ड के कक्षा 12वीं क्लास के एग्जाम्स को लेकर एक काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है परीक्षा को लेकर। तो इसके लिए वीडियो को अंत तक देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो स्टूडेंट, एक नया अपडेट आया है, उसको मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आज ही का अपडेट है, जिसमें कहा जा रहा है कि 12वीं के छात्र पूछ रहे हैं 10वीं की तरह परीक्षा रद्द तो नहीं हो जाएंगी। अब मैं आपको इसको यहाँ पर जो हेल्पलाइन पर जवाब दिया गया है इसका बता रहा हूँ। यहाँ पर पहला सवाल था कि 10वीं की तरह क्या 12वीं की परीक्षा रद्द होंगी, तो इस पर बोर्ड की ओर से कहा गया है कि अभी इस संबंध में कोई निर्णय नहीं लिया गया है। दूसरा सवाल है कि कोरोना के डर के कारण पढ़ने में बिल्कुल मन नहीं लग रहा है, परीक्षा कब होगी है तय नहीं है। तो इस पर बोर्ड की ओर से जवाब दिया गया है कि कोरोना से डरने की ज़रूरत नहीं है, 12वीं की परीक्षाएं होंगी। आगे इसमें कहा गया है कि अब परीक्षा की तैयारी करने का मन नहीं कर रहा है, तो इसमें कहा गया है कि पढ़ाई जारी रखें क्योंकि परीक्षा के 20 दिन पहले तारीख घोषित की जाएंगी। अगला सवाल और लास्ट सवाल है कि लॉकडाउन खत्म होने के बाद परीक्षा कब शुरू होंगी, तो इस पर भी जवाब दिया गया है कि परीक्षा शुरू होने के 20 दिन पहले निर्देश जारी किए जाएंगे। और लास्ट सवाल है कि परीक्षा नहीं होने से पढ़ाई नहीं हो पा रही है, तनाव हो रहा है, क्या करें? परीक्षा होंगी, आप अपनी तैयारी जारी रखें और तनाव ना लें। तो स्टूडेंट, यहाँ पर फाइनली बोर्ड की ओर से है सभी प्रश्नों का सवाल यहाँ पर दिया गया है। बोर्ड की ओर से लगातार कहा जा रहा है कि आपकी 12वीं की परीक्षाओं को जरूर लिया जाएगा और इसकी जो जानकारी रहेगी आपकी परीक्षा शुरू होने के 20 दिन पहले दे दी जाएगी। तो स्टूडेंट, इससे आपको एक बात मैं क्लियर कर देता हूं, आपकी बिल्कुल भी परीक्षाओं को जून में नहीं लिया जाने वाला है, क्योंकि आप सभी को पता है कि भोपाल में भी लॉकडाउन को अभी 31 मई तक बढ़ा दिया गया है। तो इस बीच में कोई भी यहाँ पर बोर्ड की ओर से कक्षा 12वीं का नया टाइम टेबल जारी नहीं किया जाएगा, तो आपकी परीक्षा जून में बिल्कुल भी नहीं होने वाली है। अब बात आती है कि स्टूडेंट आपको पढ़ाई किस तरीके से करना है, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट का सवाल आ रहा है कि उनका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। तो स्टूडेंट देखिए, इस पर मैं कहना चाहूँगा कि आपकी जो अभी आपको काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही है, क्योंकि अधिकतर स्टूडेंट को लग रहा है कि उनके एग्जाम्स को कैंसिल कर दिया जाएगा, इसलिए पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है। तो स्टूडेंट, अभी मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि आपको अभी किसी भी प्रकार की गलतफहमी में नहीं रहना है, आपको अपनी पढ़ाई को थोड़ा थोड़ा कंटिन्यू करते रहना। मतलब मैं आपको कहना चाहूँगा कि अभी देखिए आप काफ़ी ज़्यादा गर्मी भी शुरू हो गई है, तो इस कंडीशन में आप सुबह 6 बजे या 7 बजे जल्दी उठकर 6 से 10 तक आप अपनी पढ़ाई को करें, इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपका मन लगेगा और आप अपनी पढ़ाई को भी कंटिन्यू कर पाएंगे। तो जो मॉर्निंग का टाइम है स्टूडेंट, आप उसमें पढ़ाई कर सकते हो और इवनिंग में भी अगर आप 1 या 2 घंटे दे देते हैं तो ऐसे में अगर आपके एग्जाम्स भी होंगे तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बात आती है स्टूडेंट, आपको एक काफ़ी ज़्यादा कड़वी सच्चाई बता देता हूँ बोर्ड से जुड़ी, जिससे आपको कुछ यहाँ पर क्लियर हो जाएगा कि आपके एग्जाम्स होंगे या नहीं होंगे। तो यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, बोर्ड की सच्चाई है कि आज तक बोर्ड कोई भी अपना फैसला खुद से नहीं ले पाया है, चाहे वह आपका 10th और 12th के रिड्यूस सिलेबस का फैसला हो, 10th के एग्जाम्स कैंसिल का फैसला हो और जो 10th के रिजल्ट बनना है उसका फैसला है, बोर्ड ने अभी तक खुद से कोई भी फैसला नहीं लिया। बोर्ड क्या करता है कि बोर्ड जो सारा कुछ डिसीजन होता है वह CBSE board पर छोड़ देता है। CBSE board का जो फैसला आता है उसी के बाद स्टूडेंट आपका MP board का फैसला आता है। अब अगर मान लीजिए CBSE board आपके 12th के एग्जाम्स को कैंसिल नहीं करता, CBSE board के 12th के एग्जाम्स कैंसिल नहीं होते हैं, तो स्टूडेंट मैं आपको लिख कर दे देता हूँ 101% आपके MP board के एग्जाम्स को कैंसिल नहीं किया जाएगा। अगर आपके CBSE board के 12th के एग्जाम्स कैंसिल हो जाते हैं तो उस कंडीशन में स्टूडेंट आपको काफ़ी ज़्यादा उम्मीद रहेंगी और आपके MP board के 12th के एग्जाम्स को भी कैंसिल किया जाएगा। स्टूडेंट मैं बोर्ड से इतनी ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वह खुद से फैसला ले और जो राज्य में भी हमारी कंडीशन चल रही है कोरोना वायरस के चलते उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जल्द से जल्द फैसला लेना चाहिए, क्योंकि स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा परेशानी हो रही है। और स्टूडेंट देखिए, मैं ना मानता हूँ कि 12th काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास होती है और एग्ज़ाम भी ज़रूरी है, पर बच्चों की लाइफ से ज़्यादा भी यहाँ पर कुछ भी ज़रूरी नहीं है। इसलिए बोर्ड को एग्ज़ाम्स कैंसिल कर देना चाहिए या तो फिर अन्य कोई तरीके से एग्ज़ाम्स लेना चाहिए, चाहे ऑनलाइन एग्ज़ाम्स ले सकते हैं, ओपन बुक एग्ज़ाम्स ले सकते हैं, पर जिस भी तरीके से वो एग्ज़ाम्स को यहाँ पर या तो आप ले सकते हैं, नहीं तो इनको ज़्यादा डिले नहीं करना चाहिए। ऐसे में बच्चों पर मेंटली प्रेशर काफ़ी ज़्यादा पड़ रहा है, तो हो सके तो पॉसिबली बोर्ड को एग्जाम्स कैंसिल करना चाहिए। स्टूडेंट देखिए, अभी आपको थोड़ा सा वेट करना है, 1 जून तक फाइनली CBSE board का फैसला भी आ जाएगा कि उनके एग्जाम्स होंगे या नहीं होंगे। तो उसका जैसे ही फैसला आएगा उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मेरे चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो I hope student आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।